हाय गाइज, तो आज है ओरिको का ये एक्सटर्नल केस। मेरे पास ये HARD DRIVE है SSD 2.5 INCH की। गाइज ये मेरा पीसी था करीब करीब 8 से 9 साल पुराना, तो इसके अंदर जो SSD लगी हुई थी वो अब मैं उसमें एक्सटर्नली यूज करूँगा। ये ओरिको का एक्सटर्नल केस है SSD को, इंटरनल SSD को एक्सटर्नल बनाने का, और सिक्स जी बी पर सेकेंड तक की ये स्पीड सपोर्ट कर रहा है। फोर टी बी तक इसमें HARD DRIVE लग जाएगी। SSD four T B तक ये सपोर्ट कर लेगा 2.5 INCH की साटा वाली, इस तरीके की ओनली ये साटा वाली SSD इसमें 2.5 INCH की ये सपोर्ट कर लेगा गाइज। तो जो भी मेरे पास पुरानी HARD DRIVE थी मुझे उसे यूज करना था, उसमें मेरा कुछ डेटा था तो इसके थ्रू मैं उसे यूज कर पाऊँगा। टूल फ्री है, कोई टूल की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर। टाइप सी केबल इसमें लग जाती है, ठीक है। और इसकी जो स्पीड है वो सिक्स जी बी पर सेकेंड बता रहे हैं। तो चलो इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। जब इसे अनबॉक्स करने के बाद गाइज इसमें से ये निकला है एक केस, ये इसकी डेटा केबल है टाइप सी और टाइप ए। ये इसके अंदर एक बुकलेट निकली थी, जो कि इसके अंदर जो मेन पॉइंट्स थे गाइज वो मैंने ये हाईलाइट कर दिया, आप देख लो। ये USB 3.0 है, फाइव जी बी पी एस से सिक्स जी बी तक ये आपको स्पीड सपोर्ट कर देगा, आप देख लो एक बार। इस तरीके से इसमें बता रखा है, इस तरीके से इसका यूज करते हैं, तो मैं आपको यूज करके बताऊंगा गाइज। आपको सिंपली क्या करना है, इसे हाथ में लिया, इसे बैक पुश करना है, इस तरीके से बैक पुश किया, ये इजीली ओपन हो जाएगा। इसके अंदर ये एक निकलेगा, इसका ये पेपर को आप हटा दो और यहाँ इस तरीके से इसे लगा देना। फिर ये आपकी SATA SSD 2.5 INCH की, ये सिक्स फोर टी बी तक सपोर्ट कर लेगा। मेरे पास दो सौ चालीस जी बी वाली है, तो इसे इस तरीके से लगाना है, जिस तरीके से इसमें अंदर से ये कुछ इस तरीके से है, और ये रही मेरी SSD, ठीक है। इसे यूँ लगाना है इस तरीके से, आप ये देखो ऐसे ऊपर की तरफ यूँ, ये मैंने पुश कर दिया और आगे आप पुश कर दो इसे, इस तरीके से पुश कर दो, तो अब ये इसमें लग चुकी है, फिट हो गई, ठीक है। ये आपने ये इसके ऊपर अगेन केस लगाया, इस तरीके से रखा और इसे आप ऊपर की तरफ पुश कर दो, डाउन पुश किया हट गई, ऊपर पुश किया अब ये फिट हो गई इसमें। ये इसकी डेटा केबल है, ये है टाइप सी और ये है टाइप ए 3.0। तो ये टाइप सी में आप इसे लगाइए, ये टाइप सी पोर्ट रहा, ये आपने लगाया इसके अंदर, ठीक है। अब इसे कंप्यूटर में लगा के आप चेक करते हैं स्पीड इसकी। तो मैंने इसमें लगा दी, ये मेरे 3.0 पोर्ट्स है ये, ओके। ये जो SSD के लिए ये 3.0 पोर्ट है, तो इसमें मैं लगाता हूँ इसे।
ठीक है, अब ये इसमें लग चुकी है, है ना। यहाँ पर ये आ चुका है HARD DRIVE लगने का। इसे ओपन करते हैं, स्कैन नहीं करना, विदाउट स्कैनिंग। तो ये अब यहाँ पर आ चुकी है, ये न्यू वॉल्यूम एच और लोकल डिस्क जी। इसमें मैंने पहले विंडो डाल रखी थी, अब मैंने इसमें अपना कुछ डेटा डाल रखा है। तो ये है उस एस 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 डी के अंदर जो मैंने, मेरी पुरानी SSD थी, और अब मैं अपना, आ, इसके अंदर डालूँगा डेटा। देखना, ये मैं लोकल अब अपने न्यू SSD ओपन कर रहा हूँ। इसे मैंने कॉपी किया, ये कॉपी किया, यहाँ मैंने इसे पेस्ट कर दिया। तो आप देखो स्पीड, क्या स्पीड आ रही है इसकी, 404 एम बी पी एस। ये जो SSD है N V M E generation 4, फिर भी काफ़ी अच्छी स्पीड आ रही है, आप देख सकते हो गाइज। ओवरऑल डेटा जो है 44 पॉइंट, पर काफ़ी अच्छी स्पीड आ रही है, 414, 415 एम बी पी एस। हो सकता है ये SSD की प्रॉब्लम हो या उसकी, बट स्पीड ठीक है। सिक्स जी बी पी एस तक ये सपोर्ट कर जाएगा। अगर आप, आप न्यू वाली SSD कोई साटा वाली अगर आप यूज करते हो अच्छी वाली, तो हो सकता है ज़्यादा स्पीड आए। मेरी काफ़ी पुरानी SSD थी, फिर भी ठीक है, बाकी से तो 414, 415 की स्पीड आ रही है, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। और इको।